नमस्कार, CNEWsbharat में आप सभी का स्वागत है। उत्तर प्रदेश के बहराइच में हुए दुर्गा विसर्जन बवाल और युवक के नृशंस हत्या के चलते बहराइच में आक्रोश जारी है। तो इस मामले में महज बहराइच ही नहीं बल्कि पूरे देश और खासतौर पर उत्तर प्रदेश में लोगों का गुस्सा चरम सीमा पर है। यही लोग कह रहे हैं कि जब मुस्लिम समुदाय के त्यौहार अच्छी तरह से संपन्न होते हैं तो हमें कोई दिक्कत नहीं होती है, तो फिर इन लोगों को यानी मुस्लिमों को हमारे त्योहारों से इतनी नफरत क्यों? और ये आज नहीं बल्कि पिछले 2 महीने से लगातार जारी है। 2 महीने में अलग अलग राज्यों में लगभग 17 ऐसी घटनाएं हो चुकी हैं जिनमें भगवान गणेश विसर्जन कहें या मां दुर्गा विसर्जन जुलूस, दोनों शोभा यात्राओं पर पथराव की घटनाएं हुई हैं। इन तमाम घटनाओं और विशेष तौर पर बहराइच में युवक के साथ जो मानवता को शर्मसार कर देने वाली जिस घटना को अंजाम दिया गया है, उसको लेकर हमेशा जनता की लड़ाई लड़ने वाली सनातन महासभा भारत ने अपना आक्रोश जाहिर किया है। आज जिलाधिकारी लखनऊ को दिए ज्ञापन में उन्होंने बहराइच मुद्दे पर कड़ी कार्रवाई की बात करते हुए भविष्य में ऐसी घटना ना हो उसके लिए सरकारी व्यवस्थाओं को दुरुस्त करने की बात कही। इस आंदोलन के नेतृत्व को करते हुए सनातन महासभा के संयोजक विकास मिश्रा ने कहा कि अब हिंदू को जागना ही होगा, नहीं तो हमारा शोषण यूं ही होता रहेगा। अब हम बड़े आंदोलन के लिए तैयार हैं। इस कार्यक्रम में सनातन महासभा के साथ अखिल भारतीय ब्रह्म समाज ने भी आंदोलित रहते हुए कहा है कि अब हम सबको मिलकर नफरत फैलाने वाले लोगों के खिलाफ बड़ी जंग लड़नी है, नहीं तो ऐसे ही हमारी शांति को लोग हमारी कमजोरी समझकर ऐसी घटनाओं को अंजाम देते रहेंगे। इस मौके पर सनातन महासभा भारत के अध्यक्ष डॉक्टर प्रवीण ने कहा कि अब समय आ गया है कि ऐसी घटनाओं का खुलकर विरोध करें जो आपसी सौहार्द को खराब करने का प्रयास कर रही हैं।
घटना है।
जी भैया, देखिए निश्चित रूप से आप पहले भी देखेंगे, जैसा कि हमने कई डिबेट में भी बोला है कि ये सब घटनाएं राजस्थान में हमारे जो रामनवमी पे शोभा यात्रा पे हुआ, हनुमान जी की शोभा यात्रा पे पथराव हुआ, ये पथराव तक बराबर चलता रहा और आज हत्या तक आ गया। एक व्यक्ति की हत्या कर दी गई विसर्जन यात्रा से, उसको घसीट करके पहले चाकू मारे गए, फिर गोलियां मारी गई और गोलियां भी अनगिनत मारी गई हैं, एक दो गोलियां नहीं मारी गई। ये बिल्कुल प्रायोजित सुनियोजित कार्यक्रम नजर आता है। और सरकार से और आज डीएम साहब से भी हमारा ये अनुरोध है, हम यही ज्ञापन देने जा रहे हैं कि इस तरीके की घटना की पुनरावृत्ति ना हो और दोषियों को सख्त से सख्त सज़ा दी जाए। एक संदेश जाए कि इस तरीके के घटना करने वालों को इस तरीके की सज़ा दी जाएगी और आगे ये कार्य ना करें। पूरा का पूरा एक पिक्चर दिखाई पड़ती है कि जो ये गंगा जमुनी तहजीब एक नारा दिया जाता है तो सनातनियों का ही ठेका है इसको बनाए रखना, दूसरा वर्ग बनाना ही नहीं चाहता, एक ऐसा संदेश जा रहा है। निश्चित रूप से गलत है। दूसरे लोगों से भी हमारा अनुरोध है कि एक भाईचारा, एक जो ये तहजीब है हमारी, उसको दोनों तरफ से निभाया जाए, ताली दो हाथ से बजती है। और इसी के लिए आज हम डीएम साहब को ज्ञापन भी देने जा रहे हैं कि सख्त से सख्त कार्रवाई हो उस घटना के लिए।
आपको लगता है कि जिस तरह से एकजुटता बताई जाती है होती नहीं है और लगातार हमले हो रहे हैं, यहाँ पर बड़ी प्रतिक्रिया नहीं आती है, सरकार भी बड़े कदम उठाती है। 17 हमले उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र और तमाम जगह हमले हुए हैं। गणेश पूजा में विसर्जन में पथराव हो रहा है। अब समय आ गया है, बड़ी कार्रवाई की उम्मीद करेंगे।
निश्चित रूप से भैया वो समय आ गया है, क्योंकि इस तरीके की घटनाएं निरंतर हो रही हैं, जैसा आप मीडिया ने भी देखा ही है, और इन घटनाओं को इस तरीके से लगातार बढ़ती जा रही है। इसके लिए अब सख्त सख्त कार्रवाई करनी पड़ेगी, हम सबको एकजुट होकर के आगे आना पड़ेगा और हमें सरकार से ये बिल्कुल निश्चित तौर पर ऐसी कार्रवाई करवानी पड़ेगी। इसके लिए एकता अखंडता बहुत आवश्यक है कि इस तरह के कार्य दोबारा ना होने पाएँ।
उनके इसके खिलाफ कोई बात होती है, कोई बयान आता है तो रोड पर उतर आते हैं। ये हम लोग कब देखेंगे कि यहाँ पर अगर हमारे इसके खिलाफ बयान आएगा तो यहाँ पर तमाम संगठन, तमाम महासभाएं और तमाम सनातनी लोग सड़कों पर उतरेंगे।
देखिए भैया, ऐसा है कि हम लोग सनातनी लोग हैं, बड़े शालीनता से रहते हैं। पहले हमने प्रयास यही किया है कि अपने कानूनी तौर पे शांतिपूर्ण ढंग से हमारे ये मांग मानी जाए और इस पर कार्रवाई हो, और निश्चित रूप से अगर कार्रवाई नहीं होगी तो सभी संगठनों को एक साथ आके सड़क पे आके धरना प्रदर्शन और ये सब भी करना पड़ेगा। पहले प्रयास ये डीएम साहब से भी हम ज्ञापन देने जा रहे हैं, मुख्यमंत्री से भी अनुरोध कर रहे हैं, कार्रवाई होती है तो ठीक है, वरना फिर हमको करना ही पड़ेगा।
हत्या निर्मम हुई है, नाखून तक निकाल लिए गए।
निश्चित तौर पर
हिंदू समाज शास्त्र भी जानता, शस्त्र भी जानता है।
बिल्कुल भैया, समय तो बिल्कुल आ गया है।
समय आ गया शस्त्र उठाने का।
हम शास्त्र शास्त्र दोनों को पूजा करते हैं, परंतु जैसा समय होता है उस हिसाब से उसका प्रयोग करते हैं। अभी हम ज्ञापन देने जा रहे हैं, कानूनी तौर पे प्रयास कर रहे हैं कि उनके खिलाफ कार्रवाई हो, आगे जैसा समय होगा वैसा किया जाएगा।
क्या मांगे, क्या मानती जिस तरह घटना बहराइच में हुई, आपकी क्या राय है?
देखिए, सनातन सभा और अखिल भारतीय ब्रह्म समाज उपस्थित जितने भी लोग हैं, सब लोग नियम से यही आज ये कहने वाले हैं कि जो भी हुआ उस 24 वर्षीय बच्चे के साथ में, वो तो निंदा के पात्र है, मगर उनके प्रति कैसे कड़ी से कड़ी कार्रवाई और दूसरा कि वहाँ की जो सामाजिक सद्भाव है वो कैसे निरंतर बना रह सके। अभी चूंकि सारी मूर्तियों का विसर्जन नहीं हुआ, उसको कैसे वो निरंतर करा पा रहे हैं, ये प्रशासन के लिए एक जोखिम भरा कार्य होगा और किस तरह उनको सजा मिले ये हम लोग की प्राथमिकता है। अन्य इस तरह प्रकार की किसी प्रकार की घटनाएं दोहराई ना जा सके, इस पर उनको कार्य करना होगा। तो आज हम लोग सारे लोग मिलके यही जिलाधिकारी से अनुग्रह करने के लिए आए।
आपको लगता है कि लगातार हिंदू विसर्जन होता है, गणेश विसर्जन होता है, दुर्गा विसर्जन होता है, हमले हो रहे हैं, पथराव हो रहा है, कहीं ना कहीं यहाँ पर माना जा रहा है कि जिस तरह से कोई प्रतिक्रिया नहीं होती, बड़ी प्रतिक्रिया नहीं होती, इसका कारण यहाँ पर लोगों का जो है हिम्मत बढ़ रही है।
हाँ, एक कारण तो ये है, मगर दूसरा आप जो हम लोगों को नहीं दिखता है कारण, वो मात्र ये है कि जो दूसरा वर्ग है या जो विधर्मी लोग हैं, उन लोगों को ये लगता ही कि नहीं है हम लोगों का कोई एग्जिस्टेंस भी है, हम लोगों का कोई अस्तित्व है, ऐसा वो मानते ही नहीं है। उनको जैसे बच्चे को खींचा गया और उसको गोलीबारी करी गई, गला काट दिया गया। तो अगर उनका हौसला इतना बढ़ा हुआ है तो आप सोचिए कि अन्य समाज की पिक्चर क्या होगी। जब भी कोई धार्मिक जुलूस हिंदुओं का निकलता है उस पर पत्थरबाजी करते हैं, और ये तो बिल्कुल हद हो गई कि आप किसी को मृत्यु दंड दे रहे हैं। तो हम लोगों की तो यही आशा है कि ये घटनाएं अन्य जगह या अन्य प्रांत या लखनऊ में तो बिल्कुल भी ना हो, और जिनके लिए हुआ है उनको तो कड़ी से कड़ी सज़ा मिले।
समय आ गया एकजुट होने का।
जी बिल्कुल, एक्चुअल में गलती हमारे समाज की नहीं है, क्योंकि हम इतने सहिष्णु हैं कि बहुत जब तक हमारे दरवाजे पे कुछ नहीं हो जाता तब तक हम सचेत नहीं होते हैं। तो अब समय है कि सब लोग सचेत हो के एक साथ आवाज़ उठाएं, जिससे इस तरह की घटनाओं को दोबारा न दोहराया जा सके।
देवेंद्र शुक्ल, राष्ट्रीय महामंत्री, अखिल भारतीय ब्रह्म समाज। सहिष्णुता की एक सीमा होती है। मुझे लगता है कि विधर्मियों ने संवेदना की सारी सीमाएं पार कर ली हैं। अब समय आ गया है कि हम प्रशासन के माध्यम से उनको चेतावनी देने जा रहे हैं और अगर वो नहीं चेते तो इस देश में वो होगा जो सन 47 में हुआ था। हम आपको विश्वास दिलाते हैं कि जितना जनमानस है वो इस घटना से आक्रोशित है और आने वाले समय में अगर प्रशासन ने अपनी कार्रवाई नहीं की तो निश्चित रूप से हिंदू समाज सड़कों पर दिखाई देगा और विधर्मियों को और ये दंगाइयों को हम स्वयं उनको जवाब देंगे, ये हम आपको विश्वास दिलाते हैं।
फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप देखते रहिए CNEWsbharat. हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।